हैलो दोस्तों, चलते हैं बनाते हैं आलू टिक्की चाट। उसके लिए अब हमें चाहिए कुछ सामान। ये देखिए मटर है, इसे हम रात भर सोख करके रख दिए थे। ये अब अच्छे से फूल चुकी हैं और इसे धुलकर साफ़ करके हम कुकर में डाल देंगे और इसे उबाल लेंगे। ये देखिए, अब इसी में हम पानी डाल देंगे, आधा गिलास से ज़्यादा। थोड़ा सा पानी बचा लिए इसी में। इसी में, इसी समय नमक डाल देंगे क्योंकि उस समय पर हम नमक डालते हैं लेकिन बराबर से मिल नहीं पाता और थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देंगे। इसके बाद इस पर हम सीटी लगा देंगे। अब खोलकर आपको दिखाते हैं सीटी आकर के बंद हो चुकी है। ये देखिए हमारा जो मटर है अच्छे से उबल चुका है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके और फिर से गर्म कर लेंगे। और ज़्यादा पानी डाल देते तो अच्छे से नहीं उबल पाती। इस, अब उसके बाद चलते हैं, ये आलू उबला हुआ है, इसे हम कद्दूकस कर लेंगे ताकि ये तेल में पड़ने के बाद फटे ना। आलू हमारा जो है कद्दूकस हो चुका है। अब इसे हम अलग रख देते हैं और इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे और कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। ये देखिए कॉर्नफ्लोर है, इसे थोड़ा सा ही डालेंगे, बस इतना ही चाहिए हमें, ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो कॉर्नफ्लोर का ज़्यादा ही स्वाद आना आएगा इसमें। ये देखिए अब ये मिक्स हो चुका है और ये हाथ में ज़्यादा चिपक रहा है, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल देंगे ताकि हाथ में ना चिपके और अच्छी सी टिक्कियाँ बनकर तैयार हों। अब हम चलते हैं, हाथ साफ़ कर लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। ये देखिए फ्रेंड, अब हाथ साफ़ कर लिए हैं हम टिक्की बना रहे हैं। देखिए कि कितनी जल्दी और कितनी सुंदर सी बन रही। जिस आकार छोटी बड़ी आप बनाना चाहें उस आकार में बना सकते हैं और चाहे जितने देर तक आप तेल में रखें ये फटेंगी नहीं। ये देखिए फ्रेंड, एक एक करके हम सारी टिक्कियाँ तैयार कर लेंगे ताकि हमें डालने में और तलने में आसानी हो। अब हमारे, हमारी सारी टिक्कियाँ जो हैं वो एक एक करके तैयार हो चुकी हैं। हम आपको प्लेट में दिखाते हैं। ये देखिए सारी टिक्कियाँ जो हैं वो तैयार हो चुकी हैं। और गैस पर हमारा तेल पहले से ही गर्म हो रहा था, लेकिन तो थोड़ा सा और हमने सोचा और तेल डाल दें इसमें। अब ये गर्म हो चुका है। अब इसमें हम अपनी एक एक करके टिक्कियाँ जो है डाल देंगे और इसे हम धीमी आंच पर अच्छे से पकाएंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए, इसमें कच्चापन ना रहे। अगर हम तेज़ आंच में पकाएंगे तो अच्छे से अंदर तक नहीं पक पाएगी।
अभी ये देखिए फ्रेंड, इसे डालने के बाद एक मिनट के बाद फिर हम आपको दिखा रहे हैं, इसका कलर जो है चेंज हो चुका है और ये अच्छे से पक भी चुकी है। इसे हम एक एक करके सारी टिक्कियों को पलट दिए हैं। इसे हम एक से दो दो से तीन बार अलट पलट कर सेकेंगे ताकि इसमें अच्छे से क्रिस्पी पना आ जाए और खाने में ज़्यादा स्वादिष्ट लगे। ये देखिए फ्रेंड, पहले हम भी टिक्कियाँ बनाते थे और हमारी टिक्कियाँ जो है उसी तेल में फैल करके रह जाती थी, उठाने में और पलटने में भी दिक्कत होती थी, कभी सो सही से टिक्कियाँ नहीं बन पाती थी। पर अब जो है, अब चाहे जितना देर तक हम तेल में डाल डालते रहते हैं, फिर भी हमारी टिक्कियाँ जो है फटती नहीं हैं। अब आपको दिखाते हैं प्लेट में लगा करके। ये देखिए, ये हमारी टिक्कियाँ हैं और इस पर हम डाल देंगे मटर। बिल्कुल घर पर आप बनाइए तो आप साफ़ सुथरा बनाएंगे। अगर बाज़ार से टिक्की आती है तो उसमें कोई साफ़ सफाई नहीं रहती, जैसे तैसे उबाल देते हैं मटर, जैसे तैसे आलू बना लेते हैं। ख़राब आलू भी किसी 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 बार में लग जाती है हाथ में। और अपने घर पर आप जिस तरह से चाहें उस तरह से बना सकते हैं। नमक डाल देंगे इसके बाद में। और ये ला भुजा हुआ लाल मिर्ची पाउडर है और ये धनिया पाउडर, ये है जीरा पाउडर। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे सौंफ पाउडर भुना हुआ, ताकि पेट में कभी जलन ना हो किसी के खाने के बाद में। और ये है काला नमक। इसके बाद इसमें हम डालेंगे ये हरी चटनी। ये घर पर पिसी हुई हरी चटनी है, मार्केट की नहीं है। इसके बाद ये खटाई की पानी है। आम की जो खटाई सूखी हुई होती है उसे हम भिगो करके और अच्छे से मैश कर लिए थे, उसी की पानी ये है। अब इसे मैं मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और अब इसी के ऊपर से हम डाल देंगे प्याज। और इसके बाद में डाल देंगे हरे धनिया की पत्ती। और एक टुकड़ा, दो टुकड़ा कटा हुआ डाल देंगे इस पर टमाटर। अब आपको दिखाते हैं, ये देखिए टमाटर पड़ चुका है। ये देखिए चम्मच से हम आपको अलट पलट कर दिखाते हैं कि देखने में कितने सुंदर, और देखने से ज़्यादा ये है फ्रेंड, आप जिस तरह से बनाना चाहें उस तरह से आप बना सकते हैं। और उसके बाद में घर की चीज़ें घर की ही रहती हैं, बाहर की बाहर।